हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार और प्रो trading एकेडमी की intraday trading strategies video series में आप सबको मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग लाए हैं हम लोग का स्ट्रेटजी नंबर 11, जिसका नाम है Gap Trap Strategy. जैसे आपको नाम में ही पता चल रहा है कि जो रिटेल ट्रेडर कभी-कभी मार्केट में ट्रैप हो जाते हैं, वही सिचुएशन को हम लोग फायदा उठाएंगे और इसमें एक इंट्राडे ट्रेड करने का कोशिश करेंगे। दोस्तों ये जो है ये gap up gap down intraday strategy है। मतलब इसमें हम लोग gap up gap down के जरिए हम लोग स्टॉक सिलेक्शन करने का कोशिश करेंगे और उसका ट्रेड करने का कोशिश करेंगे। दोस्तों यहाँ पे स्क्रिप्ट नेम है एफएनओ स्क्रिप्ट, मतलब आप इस स्ट्रेटजी को कोई भी एफएनओ स्क्रिप्ट में यूज कर सकते हो। जो trading मेथड है उसका नाम है ट्रैप trading मेथड, जैसे मैंने पहले भी आपको बता चुका हूँ। और trading सेगमेंट जो है वो कैश सेगमेंट है। यहाँ पे हम लोग फ्यूचर्स को ट्रेड नहीं करेंगे, ओनली कैश मार्केट को ट्रेड करेंगे। और इसका जो स्टॉक सिलेक्शन होगा दोस्तों, उसका मेथड का जो नाम है वो है रेंजिंग गैप मेथड। मुझे पता है दोस्तों बहुत सारा मैं जो टर्म यूज कर रहा हूँ ये आपको नया लग रहा है, क्योंकि ये सब टर्म आपको यूट्यूब में ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि यूट्यूब में सब लोग ऊपर ऊपर सिखाता है और मैं जो हूँ मार्केट का इन डेप्थ चीज़ मैं यहाँ पे फ्री में आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। तो दोस्तों चलिए हम लोग जाते हैं स्ट्रेटजी के सेटअप में और वहां पे देखते हैं कि स्ट्रेटजी का जो सेटअप है वो कैसे काम करता है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात है दोस्तों कि stock market जो है ये एक बहुत ही रिस्की बिजनेस है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात किए बिना कोई भी पैसा stock market में मत लगाइए, क्योंकि आप जो भी पैसा लगाएंगे उसका रिटर्न का कोई गारंटी stock market में नहीं होता है। तो stock market में पैसा लगाने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल प्लानर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं स्ट्रेटजी के सेटअप में और यहाँ पे मैं पहला जो चीज आपको बोलना चाहता हूँ वो है trading टाइम फ्रेम। मतलब ये जो स्ट्रेटजी है इसका टाइम फ्रेम दोस्तों होगा 10 मिनट का। इसमें हम लोग 10 मिनट कैंडल स्टिक्स चार्ट लेंगे और नॉर्मल कैंडल स्टिक्स चार्ट लेंगे। तो दोस्तों आइए स्टॉक सिलेक्शन देख लेते हैं। दोस्तों on previous day select such stock which remain range bound within first 1 hour candle, means the first 1 hour candle high will be day high and same candle low will be day low. मतलब दोस्तों मुझे ऐसा कोई स्टॉक चाहिए जो पहला जो 1 आवर कैंडल है बाकी का पूरा दिन वही 1 आवर कैंडल के अंदर बिता दे। जो 1 आवर कैंडल मतलब फास्ट जो 1 आवर कैंडल का हाई होगा वही डे हाई होगा और जो पहला 1 आवर कैंडल का लो होगा वही डे लो क्रिएट कर रहा होगा। तो बाकी का जितना सारा कैंडल होगा वो पहला 1 आवर कैंडल के अंदर होना चाहिए। तो दोस्तों ऐसा कोई स्टॉक हम लोगों को मिल गया तो उस स्टॉक को हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों दूसरा कंडीशन ये है कि ऑन trading डे, मतलब जिस दिन पे आप ट्रेड कर रहे हो, stock should open above previous day high और बिलो प्रीवियस डे लो। मतलब स्टॉक का जो ओपनिंग होगा वो ओपनिंग या तो प्रीवियस डे हाई के ऊपर होना चाहिए, नहीं तो प्रीवियस डे लो के नीचे होना चाहिए। तो इसको एक पिक्चर के जरिए हम लोग समझ लेते हैं दोस्तों।
देखिए ये हो गया पहला वन आवर का कैंडल, मतलब प्रीवियस डे का पहला वन आवर का कैंडल, और ये हो गया इसका हाई और ये हम लोगों ने मार्क कर लिया इसका लो। और दोस्तों बाकी के जितना सारा कैंडल होना चाहिए, मतलब जो छह वन आवर का कैंडल बनेगा वो छह का छह कैंडल पहला जो वन आवर कैंडल है उसके अंदर होना चाहिए। पहला वन आवर कैंडल का जो हाई है वो भी टूटना नहीं चाहिए, पहला वन आवर कैंडल का जो लो है वो भी टूटना नहीं चाहिए। और दोस्तों इसी स्टॉक का नेक्स्ट डे जो ओपनिंग होगा वो या तो जो हाई है, मतलब ये जो हाई हम लोगों ने मार्क किया इसका ऊपर होना चाहिए, नहीं तो जो लो हमने मार्क किया है इसके नीचे होना चाहिए। तो दोस्तों अगर ऐसा स्टॉक आपको मिल गया, इसका मतलब हम लोगों का जो trading का सेटअप है, जो स्ट्रेटेजी 11 का सेटअप है वो कंप्लीट हो गया और इसी स्टॉक को हम लोग इस दिन ट्रेड करने का कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग जाते हैं एंट्री एग्जिट पे और देखते हैं कि कैसे इसका एंट्री एग्जिट करना है, मतलब कैसे आप एंट्री करेंगे, कहाँ पे एसएल लगाएंगे। तो दोस्तों चलिए जाते हैं एंट्री एग्जिट रूल्स पे। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं एंट्री एग्जिट रूल पे। तो दोस्तों पहला condition, we need to wait till closing of third 10 minute candle, that is till 9:45 AM। मतलब दोस्तों 10 मिनट का कैंडल लेना है जैसे मैंने पहले बताया, और थर्ड कैंडल क्लोज होने तक हम लोगों को वेट करना है, मतलब 30 मिनट वेट करना है। तो हम लोगों का जो ट्रेड चालू होगा वो 9:45 के बाद ही चालू होगा। तो friends if the price running above the opening price then buy above third candle high with SL below third candle low, both with small buffer. दोस्तों ये जो स्मॉल बफर के बाद मैं कर रहा हूँ ये मैं फाइन ट्यून्स में जाके आपको बताऊंगा कि क्या है। दोस्तों यहाँ पे समझने का बात यह है कि प्राइस अगर 9:45 पे ओपनिंग प्राइस से ऊपर चल रहा है तो हम लोग सिर्फ बाई करेंगे। कहाँ पे करेंगे? थर्ड जो 10 मिनट का कैंडल है उसके हाई के ऊपर बाई करेंगे और हम लोग का जो एसएल होगा वो थर्ड जो 10 मिनट का कैंडल है उसी के नीचे रहेगा। उसी तरह दोस्तों प्राइस अगर ओपन प्राइस के नीचे रन कर रहा है, if the price running below the open price then sell below third candle low with SL above third candle high. मतलब आपको तब क्या करना है, तब आपको सेल करना है थर्ड कैंडल के नीचे और आपका जो एसएल रहेगा वो थर्ड कैंडल का ही ऊपर में रहेगा। तो दोस्तों कंडीशन यही है बाई सेल का। अगर प्राइस जो है आपको ओपन प्राइस के ऊपर दिखता है तो हम लोग को बाई करना है, अगर आपको प्राइस जो है ओपन प्राइस के नीचे दिखता है तो हम लोग को सेल करना है। कहाँ पे करना है? थर्ड कैंडल पे। तो दोस्तों यहाँ पे टारगेट क्या होगा? यहाँ पे टारगेट दो होगा। जो पहला टारगेट होगा वो होगा one is to one of your SL value, जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा one is to two of your SL value. मतलब अगर आपका एसएल वैल्यू एक रुपया है तो आपका पहला टारगेट भी एक रुपया होगा और जो दूसरा टारगेट होगा वो उसका डबल होगा, मतलब दो रुपया होगा। और दोस्तों जो फिफ्थ पॉइंट है, if SL hit then we can take reverse trade with same quantity. मतलब अगर हम लोग को एसएल हिट हो जाता है तो हम लोग रिवर्स ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन हम लोग सेम क्वांटिटी से ही करेंगे, क्वांटिटी को इंक्रीज नहीं करेंगे।
अभी दोस्तों आपको लग रहा होगा कि इतना सारा रूल फॉलो करना है, इतना सारा रूल फॉलो करके आपको जो स्टॉक्स है वो सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों उसके लिए अभी मैं एक आसान तरीका निकाल लिया हूँ। मैंने एक स्कैनर बना दिया है और उस स्कैनर को जो है मैंने अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है वहां पे शेयर कर दिया है। तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके उस स्कैनर को ले सकते हो। आपको अगर वो नहीं मिल रहा है तो आप डिस्कशन बोर्ड को भी ज्वाइन कर सकते हो और वहां पे अगर आप पोस्ट करते हो स्कैनर के लिए तो वो स्कैनर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ वो स्कैनर कहाँ है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे हम लोगों का जो स्कैनर है PTA gap trap strategy 11, ये वाला स्कैनर मैंने डेवलप कर दिया है आप लोगों के लिए और इसको आपको रन करना है 9:30 AM पे। दोस्तों 9:30 AM पे आपको इसको रन करना है और इसका जो भी यहाँ पे स्टॉक दिखाई देगा आपको उसके ऊपर आपको जो है हम लोगों का जो स्ट्रेटजी है उसको अप्लाई करना है। और दोस्तों ये स्क्रीनर आपको कहाँ पे मिलेगा? ये स्क्रीनर मेरा टेलीग्राम चैनल में फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर किया हुआ है, कोई भी उसके लिए चार्जेस नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे इस जो ये जो आपको स्क्रीनर है ये एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए स्ट्रेटजी में वापस जाते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग एंट्री और एग्जिट भी यहाँ पे जान लिए हैं। तो अभी हम लोग जाएंगे स्ट्रेटजी के फाइन ट्यून्स में। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं फाइन ट्यून्स में। जो पहला फाइन ट्यून्स है दोस्तों, trade only in stocks whose price is above 100 and below 5000। ये भी दोस्तों स्कैनर में ऑलरेडी डाला हुआ है, तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं है। हम लोग उसी स्टॉक में ट्रेड करेंगे जिसका प्राइस 100 से ज्यादा हो, नहीं तो 5000 से कम हो। दोस्तों daily average volume of the stock must be above 5 lakh. ये भी दोस्तों अगर एफएनओ स्टॉक में आप करेंगे तो मैक्सिमम स्टॉक में ही आपको 5 लाख से ज्यादा ही वॉल्यूम मिलेगा, तो इसके लिए भी चिंता करने का जरूरत नहीं है। दोस्तों मैं यहाँ पे जो एंट्री एग्जिट बफर के बारे में पहले बात कर चुका हूँ, वो मैं अभी बोल देता हूँ। स्टॉक बिटवीन 100 टू 1500 मतलब 1500 आपको 10 पैसे का बफर यूज करना है एंट्री और एग्जिट के लिए, मतलब एंट्री और एक्सेल के लिए। और स्टॉक का प्राइस अगर 1500 से ज्यादा है, मतलब 1500 से ज्यादा है, तो आपको 15 पैसे का बफर यूज करना है एंट्री और एग्जिट के लिए। और दोस्तों फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, remember to book 75% of your position at first target and 25% at second target. मतलब दोस्तों आपको जो है आपका जो भी पोजीशन है, अगर आप 100 क्वांटिटी में ट्रेड कर रहे हैं तो 75 क्वांटिटी को आपको फर्स्ट टारगेट में बुक कर लेना है और बाकी 25% क्वांटिटी लेके आपको सेकंड टारगेट तक जाना है। इससे दोस्तों क्या होगा, आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होगा। तो फ्रेंड्स इतना ही रूल्स था और ये रूल्स तो आपको ज्यादा याद रखने का भी जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मैंने स्कैनर बना के शेयर कर दिया है। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं रियल चार्ट में और चार्ट में देखते हैं कि इस स्ट्रेटजी को आप कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं टेक्निकल चार्ट में, लेकिन चार्ट देखने से पहले दोस्तों मैं पहले आपको स्क्रीनर को दिखा देता हूं। स्क्रीनर में अगर आप जाएंगे तो लास्ट डे जो है उसमें आप देखेंगे यहाँ पे चार स्टॉक सिलेक्ट हुआ था। इससे पहले भी आपको हर एक दिन जो है कुछ ना कुछ मिलेगा। अगर कोई दिन नहीं मिलता है तो ट्रेड नहीं करना है, लेकिन मैक्सिमम दिन आपको कोई ना कोई स्टॉक जो है एफ एन ओ स्क्रिप्ट में मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे चार स्टॉक आया था, एक लार्सन एंड टुब्रो, एक इन्फोएज मतलब नौकरी, एक है जिंदल स्टील एंड पावर, और जो फोर्थ है वो है मन्नापुरम फाइनेंस। और दोस्तों इसी चार्ट को मैं एनालिसिस करके आपको दिखाऊंगा कि ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट होता है अगर लाइव मार्केट में आप इसके एग्जीक्यूट करते तो। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं चार्ट में। तो फ्रेंड्स पहला जो स्टॉक था वो था एल एन टी। आप देख सकते हो एल एन टी का प्रीवियस डे आप देखिए, पहला एक घंटे का कैंडल और बाकी जितना सारा कैंडल है वो पूरा का पूरा इसके अंदर था, और जो प्राइस खुला था वो आप देखिए इसके बाहर खुला था, मतलब लो के नीचे खुला था। तो दोस्तों इसमें क्या करना है, हम लोग को 10 मिनट के चार्ट में जाना है। आप यहाँ पे 10 मिनट के चार्ट में अगर आते हैं तो आप देखिए थर्ड कैंडल के लिए वेट करना है। यहाँ पे थर्ड कैंडल का हाई और लो आप मार्क कर लीजिए, ये हाई हो गया और ये लो हो गया। तो फ्रेंड्स अगर हाई लो आप मार्क कर लेते हैं इसका, तो आप देख सकते हैं कि प्राइस जो है, मतलब थर्ड कैंडल में जब प्राइस चल रहा था वो उस दिन का ओपन प्राइस के नीचे था, तो हम लोगों को यहाँ पे सेल करना था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सेल के तरफ आया ही नहीं और ये बाई के तरफ चला गया। तो इस दिन जो है एल एन टी में हम लोगों को कोई भी ट्रेड नहीं मिला क्योंकि प्राइस जो है वो उल्टा तरफ चला गया। तो दोस्तों नौकरी को देख लेते हैं। नौकरी में भी आप अगर देखेंगे डेली चार्ट में तो पहला एक घंटे के अंदर आप देख ही सकते हो, पहला एक घंटा क्या, यहाँ पे 10-10 20 मिनट का भी आप देखोगे तो पहला 20 मिनट के अंदर ही पूरा दिन ये गुजार दिया था। तो उसके हिसाब से दोस्तों आपको अगर देखेंगे तो थर्ड कैंडल यहाँ पे है। थर्ड कैंडल का अगर आप हाई और लो मार्क कर लेंगे तो आप देखिए ये हाई हो गया या लो हो गया। प्राइस ओपन कहाँ हुआ था दोस्तों, नीचे ओपन हुआ था। तो थर्ड कैंडल कहाँ पे चल रहा है, ओपन प्राइस के ऊपर चल रहा है। तो यहाँ पे मुझे बाइंग करना था, लेकिन दोस्तों बाइंग एग्जीक्यूट नहीं हुआ और प्राइस नीचे आ गया। तो जो नौकरी है इसमें भी हम लोग को ट्रेड नहीं मिला। दोस्तों मन्नापुरम फाइनेंस में अगर मैं देखता हूं तो मन्नापुरम फाइनेंस में भी एक ही चीज दिखेगा। देखिए पहला जो 20 मिनट है उसी के अंदर पूरा दिन आ गया, इसका मतलब पहला एक घंटे के अंदर भी पूरा दिन आ गया होगा। तो यहाँ पे क्या करना था दोस्तों, प्राइस देखिए यहाँ पे नेक्स्ट डे ओपन हुआ है gap down होके, मतलब एकदम बाहर, तो थर्ड कैंडल के लिए वेट करना था। तो दोस्तों थर्ड कैंडल के लिए अगर वेट करते हैं तो यहाँ पे ये हो गया थर्ड कैंडल, और प्राइस कहाँ पे चल रहा है दोस्तों, देखिए ओपन प्राइस से नीचे है, मतलब ओपनिंग तो यहाँ पे हुआ है रेड कैंडल का, पहला जो कैंडल है। तो थर्ड कैंडल कहाँ पे है, ओपन प्राइस का नीचे है, तो यहाँ पे मुझे सेल करना था। तो पहले तो यहाँ पे बाई की तरफ गया, तो यहाँ पे हम लोग ट्रेड नहीं लिए क्योंकि हम लोग को सेल करना है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे सेल एग्जीक्यूट हुआ दोस्तों, ये देखिए सेल एग्जीक्यूट हुआ, प्राइस एकदम नीचे आ गया। तो यहाँ पे आपको वन इज टू टू ही मिल गया होगा यहाँ पे दोनों जगह पे, मतलब एक वन इस टू वन यहाँ पे मिल गया, वन इस टू टू यहाँ पे मिल गया। तो दोस्तों मन्नापुरम फाइनेंस में जो है हम लोगों को वन इस टू टू का रिस्क टू रिवार्ड मिल गया। तो जिंदल स्टील देख लेते हैं दोस्तों। जिंदल में भी देखेंगे तो देखिए पहला जो तीस मिनट है उसके अंदर पूरा दिन बिता दिया, मतलब पहला वो एक घंटे के अंदर भी पूरा दिन बिता दिया। मैं यहाँ पे एक घंटा का चार्ट आपको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ऐसे ही पता चल रहा है कि पहला एक घंटे के जो कैंडल होगा उसी के अंदर पूरा दिन रहा होगा। तो यहाँ पे भी क्या है दोस्तों, यहाँ पे भी हम लोगों को क्या करना है, थर्ड कैंडल के लिए वेट करना है। तो थर्ड कैंडल का हाई और लो मार्क कर देता हूँ। तो देखिए ये थर्ड कैंडल का हाई लो हो गया। अभी थर्ड कैंडल ट्रेड कहाँ हो रहा है, ओपन प्राइस के नीचे, क्योंकि रेड कैंडल में यहाँ पे ऊपर ओपन हुआ है तो थर्ड कैंडल नीचे है, तो हम लोगों को सेल करना है। अगर आप सेल करते हो, मतलब पहले तो बाइंग की तरफ गया, लेकिन इसमें तो हम लोग कुछ करेंगे नहीं क्योंकि हम लोग को सेल करना है। और अगर दोस्तों आप सेल करते हो तो सेल आपका यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाता है ये वाला कैंडल पे, टेन थर्टी फाइव के कैंडल पे। और आप देख सकते हो आराम से प्राइस कितना नीचे आया, तो आपको यहाँ पे वन इस टू वन भी मिल जाता और यहाँ पे वन इस टू टू भी मिल जाता। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस दिन अगर आप ट्रेड करते तो आपको जिंदल स्टील में भी वन इस टू टू का मिल जाता। तो दोस्तों यहाँ पे चार ट्रेड आपको मैं दिखा दिया। अगर आप यहाँ पे उस उससे पहले वाला दिन भी देखेंगे तो टाइटन, जील, गोदरेज प्रॉपर्टीज और आरती इंडस्ट्रीज, ये चारों स्टॉक का सिलेक्शन हुआ था और इन चारों स्टॉक में भी तीन में आपको प्रॉफिट मिल जाता। कोई भी एसएल नहीं होता, लास्ट दो दिन पे कोई भी एसएल स्ट्रेटजी में नहीं हुआ है। मैं इसको यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और अगर ज्यादा लंबा हो जाएगा तो लोग इसको देखते देखते बोर हो जाएगा। तो आपको अगर गाइडेंस चाहिए लाइव मार्केट में तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे डिस्कशन बोर्ड पे आप अपना डाउट को क्लियर कर सकते हैं। डिस्कशन बोर्ड पे मैं फ्री में प्रोवाइड करता हूं सपोर्ट, उसके लिए कोई भी चार्जेस मैं नहीं लेता हूं, कोई भी पैसा आपको देना नहीं पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम चैनल को फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे डायरेक्टली मुझसे आप सपोर्ट ले सकते हैं और वो भी कोई भी चार्जेस के बिना। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं आपको पता चल गया होगा कि आपको कैसे ट्रेड करना है और कैसे ट्रेड को रियल मार्केट में एग्जीक्यूट करना है। तो फ्रेंड्स अगर ये स्ट्रेटजी आपको पसंद आया है और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को यूट्यूब में जरूर लाइक करें और आपके सोशल मीडिया टाइमलाइन मतलब फेसबुक, ट्विटर ये सब जगह पे शेयर करें। और दोस्तों ऐसे ही स्ट्रेटजी वीडियो फ्री में पाने के लिए हम लोग का जो यूट्यूब चैनल है इसको आप जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एडुकेशनल वीडियो पे।